दोस्तों jio fiber को मैं पिछले छह महीनों से इस्तेमाल कर रहा हूं और साथ ही साथ मैंने इसको पूरी अच्छे से एक्सपीरियंस कर लिया है। गुड्स बैड्स हर एक जानकारी मैं आपको बताऊंगा। टीवी चलेगा, ओटीटी सब्सक्रिप्शन लेना होगा 399, 699, कैसे विलेज में लगाना चाहिए, 24/7 इसको चला सकते हैं या फिर नहीं, लाइट कटेगा तो क्या होगा, मतलब जो भी आपके मन में क्वेश्चन है ना, मैं आपको हर एक जानकारी Tech Guide स्टाइल में देने वाला हूं। तो अगर आपने jio fiber लगवाने का सोचा है तो ये वीडियो अगर आप पूरा नहीं देखोगे तो आधा अधूरा जानकारी में आपको दिक्कत आ सकती है। वीडियो पूरा देखना, अच्छा लगेगा, लाइक करना, 700 लाइक टारगेट है, जल्दी से जल्दी पूरा करा दो। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि फाइनली अगर हम इसे लगवाना चाहते हैं तो कितना हमें पे करना पड़ेगा। तो वन टाइम आप चाहो तो डेढ़ हज़ार वाला प्लान ले सकते हो, जिसके अंदर दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का ये जो आप राउटर देख रहे हैं जो कि फाइव गीगाहर्ट्ज को सपोर्ट करता है, ये वाला देखने को मिलेगा डेढ़ हज़ार के प्लान में। अगर आप ढाई हज़ार वाला प्लान खरीदोगे तो ये तो मिलेगा ही, साथ ही साथ एक फोर के सेटअप बॉक्स देखने को मिलेगा जो कि आप अपने एंड्रॉइड टीवी या फिर नॉर्मल जो नॉन स्मार्ट टीवी है उसमें भी लगा करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखो मैंने केवल ये वाला रिचार्ज मतलब खरीदा है प्लान, इसके पीछे का बहुत सिंपल सा रीजन था, मेरे पास ऑलरेडी एंड्रॉइड स्मार्ट टीवी है जहां पर ऑलरेडी वाईफाई का कनेक्शन है, मैं उसके अंदर ओटीटी एप्लीकेशन जो भी होते हैं ना उसको इंस्टॉल करके यूज करता हूं, तो मेरे लिए 4K setup box की जरूरत नहीं थी। बट यहीं पर अगर आपको स्मार्ट टीवी बनाना है अपने नॉर्मल टीवी को और उसको और इन्हेंस करना है, देख सकते हो, ठीक है, कोई इशू नहीं आएगा। और यहीं पर दोस्तों बात करते हैं कि डेढ़ हज़ार तो ये लोग बोलते हैं, रिफंडेबल भी है, तो हाँ रिफंडेबल है, थर्टी डेज के अंदर अगर आप रिटर्न करना चाहते हैं कर सकते हो, सारे पैसे आपके वापस आ जाएंगे। अब ऐसा नहीं है यार कि ट्वेंटी नाइन्थ डे को करना, थोड़े दिन पहले मतलब आप कर देना रिफंड के लिए, मतलब अप्लाई तो हो जाएगा। बाकी हाँ पूछ रहे थे काफ़ी लोग यार कि टेक्नीशियन लोग चार्ज लेते हैं या फिर नहीं, वायर लगाने का कॉस्ट आएगा या फिर नहीं, क्योंकि हमारे घर से बहुत दूर है। मैं आपको सब कुछ सटीक तरीके से बताऊं तो टेक्नीशियन को आपको एक रत्ती रुपया भी नहीं देना है। मतलब अगर आप नॉर्मल कंडीशन में यूज़ कर रहे हैं जैसे मैंने किया है, उस केस में बस पंद्रह सौ दिया, वो भी मैंने ऑनलाइन पेमेंट किया, उसके अलावा एक रुपया भी मैंने एक्स्ट्रा नहीं दिया। और आज की डेट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। बाकी एक्स्ट्रा वायर की बात कुछ ऐसी है, मैंने बहुत सारे लोगों से बात किया, जितने लोगों ने लगवाया उनमें से किसी ने अभी भी एक्स्ट्रा मतलब वायर का कोई पैसा नहीं दिया। मैंने देखा काफ़ी लोग मेरे लास्ट वीडियो में कमेंट किए थे कि हमें चार्ज मांगा जा रहा है, तो वो आपके एरिया में क्या सीन है वो आप थोड़ा देखना। बाकी मैं आपको बोलूंगा अगर आपसे चार्ज मांगा जाता है कस्टमर केयर से डायरेक्ट बात करना कि भाई साहब ऐसा ऐसा कुछ सीन है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बट मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपको यही बोलूंगा कि वायर का मतलब डिस्टेंस ज़्यादा भी होगा तो I think वो लोग लगा देंगे। बाकी आप अपने जो लोकल ऑपरेटर हैं उसके थ्रू कनेक्ट करके पता कर सकते हैं ये चीज़। बाकी यार आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि यार हमारे एरिया में कमिंग सून दिखा रहा है हम जब भी रजिस्टर करते हैं, तो इसके लिए मैं आपको सिंपल बोलूंगा कि अगर आपके घर के एरिया में कुछ इस तरीके का पोल आपको देखने को मिलता है तो डेफिनेटली आपके एरिया में वो चीज़ आ गया है। और इससे रिलेटेड यार एक बहुत फनी कमेंट मुझे देखने को मिला था जो कि आप देख सकते हैं, और इसमें लाइक्स भी काफ़ी ज़्यादा है, तो वाकई में यार मतलब ये फनी कमेंट था। और साथ ही साथ आप में से काफ़ी लोग बोलते हो यार कि क्या हम विलेज में लगा सकते हैं या फिर नहीं, तो आप कहीं भी रहो भाई, मतलब विलेज रहे, टाउन रहे या जहाँ भी रहो, अगर आपको वो पोल देखने को मिल जाएगा ना तो आप आराम से लगवा सकते हैं, आपको इंटरनेट यूज़ करने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप भी देखना, अगर होगा कमिंग सून भी दिखा रहा है ना तो डायरेक्ट जाओ जियो वाले मतलब स्टोर होते हैं ना जो फिजिकल स्टोर होते हैं, वहाँ जाओ, बताओ भाई लगा दो यार, लगा देंगे वो लोग। अब चलो मैं आपको ना अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, छः सात महीने में मुझे क्या फील हुआ, नहीं हुआ, कितने बार सर्विस मतलब इसके डाउन रहे हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। तो एक्चुअल क्या है ना, मेरे यूजर्स के हिसाब से मुझे आज तक कोई भी इशू नहीं आए, लेकिन हाँ दो बार अभी तक डाउन देखने को मुझे मिला था। और अच्छी बात मुझे ये लगी थी, मैं कोलकाता में बहुत सारे अलग अलग ऑपरेटर का इस्तेमाल किया हूँ, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन हाँ सारे अच्छे अच्छे रेप्यूटेड जो रहते हैं ब्रॉडबैंड प्रोवाइडर, उनका यूज़ मैंने किया है। अब प्रॉब्लम क्या होता था, जब भी बारिश होता था ना तो काफ़ी समय उनका वो कनेक्शन कट जाता था। अब कटता था तो कोई मैसेज नहीं आता था, कोई नोटिफिकेशन नहीं आता था। आपको या तो वेट करना होगा या तो लोकल ऑपरेटर को कॉल करना होगा जिसने आपका केबल लगाया है, मतलब जो कनेक्शन दिया है, और उससे आपको बात करना पड़ेगा। वो आपको बोलेगा भाई इतना टाइम लगेगा, उतना टाइम लगेगा, बस ऐसे ही होता था। एटलीस्ट मेरे साथ तो ये चीज़ हुआ है। बट हुआ क्या कि जब जियो में दो बार मुझे ऐसा इशू देखने को मिला, तो मैं जब तक सोच रहा था यार कि कस्टमर केयर को कॉल करूंगा, मुझे एक मैसेज दे दिया गया और उस मैसेज में साफ साफ लिखा हुआ था, जो कि आप देख सकते हैं, और इन्होंने बताया भी थी कि टाइम कितना ज़्यादा लगेगा। बट एक्चुअल में जब मैंने इसको देखा कि भाई इतना टाइम लगा रहा है, बट थोड़ी देर के बाद सर्विस एक्टिवेट हो गया। तो ये मैक्सिमम टाइम आप लोग को देते हैं और उस बीच में हो जाता है। तो अभी तक मुझे दो बार इशू फेस करने को मिला, लेकिन मुझे अच्छा ये लगा कि इन्होंने एटलीस्ट मैसेज के थ्रू आपको बता दिया। तो मैसेज के थ्रू बता दिया तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है, आपको पता रहेगा कि हाँ अभी थोड़ा डाउन रहेगा, तो आप उसी के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। क्योंकि यार मुझे पता है ना, अभी मैं ये वाईफाई मतलब ये वाला राउटर लेके आऊँ ना, मेरी दीदी आकर के पूछी भाई तुमने मतलब नेट वेट का क्या सीन कर दिया है, तो आप समझ सकते हो ना, मतलब आज के डेट में जितना इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ ऑक्सीजन हुआ है ना, उतना ही ज़्यादा नेट भी हो गया है। तो ये चीज़ आप समझ सकते हो मैं क्या बताना चाह रहा। एंड आपको मैं एक और बात बताना चाहूँगा, हाल फिलहाल में अभी कुछ तूफान ये सब का भी सीन आया था, बहुत बारिश हो रहा है, लेकिन मुझे ऐसा कोई इशू नहीं आया कि बहुत देर तक कटा हुआ है। बस दो बार अभी तक, मतलब इन छः सात महीनों में बस दो बार सर्विस डाउन रहा है, जो कि मैं आपको बता सकता हूँ। और यहीं पर दोस्तों आप में से काफ़ी लोग पूछते हैं कि भैया 399 का प्लान खरीदें या 699, क्योंकि कौन सा स्पीड ज़्यादा देगा। तो आप 399 का तभी रिचार्ज कराना जब आपके घर में डिवाइसेस, डिवाइस की बात कर रहा हूँ, लगभग तीन या चार होंगे, या मतलब तीन चार रेगुलर बेसिस पे यूज़ होते हैं। उसके ऊपर अगर आपके घर में डिवाइस हैं और लोग ज़्यादा हैं तो फिर आपको शायद से दिक्कत आ सकती है। अब मैं आपको अपना सिनेरियो बताता हूँ। मम्मी पापा दीदी और मैं, चार लोग हैं। अब चारों के पास फ़ोन है तो चार डिवाइसेस हो गए। मेरे पास लैपटॉप एक ऑफिस का है, मतलब ये नहीं है, बाकी ऑफिस का है, एक सेटअप का है यूट्यूब का, तो दो हो गए मेरे पास लैपटॉप। मेरी दीदी के पास टैबलेट है, लैपटॉप है, तो लगभग घुमा फिरा करके आप देखोगे सात आठ डिवाइस हो जाते हैं और हमारे पास एक एंड्रॉयड टीवी है। तो ये सारी चीज़ों को लेकर के मैं जब मतलब मेरे हिसाब से मैं 699 का पैक रिचार्ज कराता हूँ और आज तक मुझे कोई इशू नहीं हुआ। मैं मीटिंग अटेंड करता हूँ, वीडियोस अपलोड करता हूँ, टीवी चलते रहता है यार, घर में सब यूट्यूब पे देखते रहते हैं, लगे पड़े रहते हैं, कभी भी दिक्कत नहीं आया। तो इस तरीके का अगर आपका रिक्वायरमेंट है आप ऐसे यूज़ करो, और अदरवाइज अगर आपके घर में कम लोग हैं 399 Would be more than sufficient. और अगर आप इसके ऊपर के प्लान खरीदोगे तो डेफिनेटली खरीद सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो मैं आपको चीज़ बताने वाला हूँ ये आई थिंक यूट्यूब पे कोई नहीं बताएगा। मैं आपको ये बताऊंगा, जैसे कि ये जो आपने राउटर देखा ना, ये वाला राउटर, इसके अंदर दो बैंड्स हैं, 2.4 एंड 5 गीगाहर्ट्ज बैंड। तो उस हिसाब से देखा जाए 5 गीगाहर्ट्ज का बैंड में आप कुछ डिवाइसेस को कनेक्ट कर दो और 2.4 में कुछ डिवाइसेस को कनेक्ट कर दो, तो इससे क्या होगा ना, स्पीड आपको अच्छा देखने को मिलेगा ओवरऑल। तो 399 भी यूज़ करोगे तो ऐसा करोगे ना तो आपको फायदा होगा। मैं 699 यूज़ करता हूँ तो मैं अपने सारे डिवाइसेस 5 गीगाहर्ट्ज पे यूज़ करता हूँ और बाकी मेरे घर के जितने भी लोग हैं उनको 2.4 पे मतलब दिखा दिया हूँ। और 399 के प्लान में एक्चुअल में क्या है ना, 30 एमबीपीएस आपको स्पीड मिलता है एंड 699 पे 100 एमबीपीएस। और जैसे जैसे आप अपना अपग्रेड करते जाओगे प्लान, आपको स्पीड ज़्यादा देखने को मिलेगा। और डेटा की जहां तक रही बात दोस्तों, आपने से काफ़ी लोग पूछा था कि मैक्सिमम डेटा कितना मिलता है, तो 3300 जीबी डेटा मिलता है, यानी कि 3.3 टीबी डेटाज आपको मिलते हैं। अब मैं आपको अपना मतलब बताऊं ना कितना मैं यूज़ करता हूँ, इतने सारे डिवाइसेस तो मैंने आपको बताए, यूट्यूब चलाता हूँ यार, इतना मीटिंग वीटिंग चलते रहता है, मतलब लगे पड़े रहते हैं हम लोग इंटरनेट को, और 24/7 ऑलमोस्ट ऑन रहता है। तो उस हिसाब से दोस्तों मैं आपको छः महीने का अलग अलग स्क्रीनशॉट्स दिखाऊं, आप देख सकते हैं पाँच सौ जीबी से ज़्यादा यूज़ ही नहीं हुआ है। तो जो तैंतीस सौ जी बी मतलब three thousand three hundred G B हमें मिलता है, वो एक्चुअल में मतलब आप बोल सकते हो कि उसका हम लोग 50% भी यूज़ नहीं कर पाते हैं इतना हैवी यूजर्स के बाद। तो अगर आपके घर में ज़्यादा लोग होंगे, दिन भर टीवी चलेगा, तो जाहिर सी बात है थोड़ी सी यूजर्स बढ़ जाएगी, but I think three thousand three hundred G B is more than enough, आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। और मैंने आपको अपना स्क्रीनशॉट तो दिखाई दिया जो कि आप समझ सकते हैं इतने हेवी यूजर्स के हिसाब से भी ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे मिला था कि भाई हमारे घर में एलईडी टीवी है लेकिन वो स्मार्ट टीवी नहीं है, तो क्या हमें उसके अंदर ढाई हज़ार वाला प्लान खरीदना चाहिए, फोर के सेटअप बॉक्स मिलेगा? तो देखो, अगर आपको टीवी के अंदर स्मार्टनेस चाहिए तो डेफिनेटली आप खरीद सकते हैं, बट काफ़ी लोग ऐसे होंगे जिन्होंने हाल ही में टीवी खरीदा होगा या उनके टीवी में वाईफाई का सपोर्ट है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब वाईफाई ऑलरेडी है, एंड्रॉयड टीवी है वो जिसके अंदर आप ऐप ये सब इंस्टॉल कर सकते हैं, तो आई थिंक डेढ़ हज़ार मोर देन एनफ है। मैंने वही किया है, मेरे पास जो टीवी है उसके अंदर जो भी एप्लीकेशन है, हॉटस्टार जो भी है, नेटफ्लिक्स, ये सब सब कुछ मैंने इंस्टॉल कर लिया है। तो मैं डेढ़ हज़ार वाला ही प्लान खरीदा था जो कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया था। यहीं पर दोस्तों हम में से काफ़ी लोग पूछते हैं कि ये जो राउटर मैंने आपको दिखाया है ये 24/7 अगर हम यूज़ करेंगे, मतलब 24 घंटा ऑन रहेगा तो हीट होगा या फिर नहीं, ख़राब होगा या फिर नहीं। तो मैं आपको दो चीज़ बताना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि इसके अंदर आपको वारंटी मिलता है, अगर ख़राब होगा पूरी तरीके से ये लोग रिप्लेस कर देंगे, जैसा कि मुझे बताया गया था इंस्टॉलेशन के दौरान। और दूसरी बात ऐसी है कि मैं अभी तक, मतलब अभी आई थिंक आज आज ही एक ऐसा डेट है दोस्तों जहां पर मैंने इसको ऑफ किया है। इन 6-7 महीनों में भाई साहब ये पूरी तरीके से ऑन था और कभी भी मैंने इसको ऑफ नहीं किया है। अब आप पूछोगे भाई लाइट आपके घर में क्या 24/7 रहता है? ऐसा कुछ नहीं है। मेरे घर में जो इन्वर्टर है उसके थ्रू मैंने इसको कनेक्ट करके रखा है। तो एक्चुअली होता क्या है, लाइट कटा तो इन्वर्टर से तो ऑन रहेगा, तो उसी हिसाब से देखा जाए 24/7 ऑन रहता है। और हीट वीट का कोई, मैं तो ऐसा टच करके देखता नहीं हूँ, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं होगा यार हीटिंग, क्योंकि ऑलरेडी मैंने बहुत मतलब 5-6 साल से बहुत सारे अलग अलग डीलिंग वीलिंग का राउटर यूज़ किया हूँ, तो ऐसा कुछ होता नहीं है, जो कि आप समझ सकते हैं, ठीक है।
बाकी दोस्तों आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि भाई लाइट चल जाएगा तो क्या सीन रहेगा। तो देखो सिंपल सा लॉजिक है यार, अगर आप इसको पावर ऑन करके रखोगे ना राउटर को तो आप आराम से नेट यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लाइट कट जाएगा तो वहाँ का अगर आपने जो सॉकेट का प्लग इन कराया ना, वहाँ पर अगर लाइट नहीं है तो भाई लाइट चल जाएगा तो चलेगा नहीं। तो उसको बस ये जो डिवाइस मैंने आपको दिखाया ना ये वाला, इसको आपको किसी तरीके से ऑन करके रखना है। अब ऑन आप या तो इन्वर्टर से करके रख सकते हो, ट्वेंटी फोर सेवन चल जाएगा, या फिर कुछ कुछ अलग अलग पावर बैंक आज के डेट में आते हैं जो कि आप यहाँ पर से प्लग इन करके इसको पावर दे सकते हैं एक्सटर्नल तरीके से। तो वो भी आप चाहो तो देखना, आपको मिल जाएगा कुछ ना कुछ डिवाइस। तो अगर ये ऑन तो आप पूरी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऐसी सीन है जो कि मैं आपको बता सकता था। अब आप में से काफ़ी लोग पूछोगे यार कि हमें एयरटेल खरीदना चाहिए या जियो खरीदना चाहिए। तो देखो मैं आपको बता रहा हूँ, सब कुछ बताऊँगा। वैसे मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। तो देखो मेरे हिसाब से ना जो आपको ज़्यादा अच्छा सर्विस देता है उसी के साथ आप जाओ, whether it is Jio, whether it is Airtel, BSNL और व्हाटएवर जो भी आप सर्विस प्रोवाइडर आपके लोकल में है, जो भी आपको सबसे बेस्ट सर्विस दे रहा है उसी के साथ जाओ। क्योंकि मुझे पता है जैसे कि अगर आप मान के चलो रिचार्ज सब नहीं करा रहे हो, क्योंकि इसके अंदर आपको कॉलिंग का भी फैसिलिटीज़ मिलता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, तो आप इसी पे पूरी तरीके से रिलाई किए हुए हो और अगर इसी में अगर आपको उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा तो दिक्कत आएगी। तो आपको जियो अच्छा दे रहा है आपके एरिया में, आपके दोस्त वोस्त तो होंगे ना, उनसे बात कर लेना, अगर दे रहा है इसको लगवाओ, नहीं दे रहा है एयरटेल को लगवाओ, जो भी आपको अच्छा दे रहा है वही लगवाओ। क्योंकि सौ दो सौ रुपये बचा के I don't think कि आपको बहुत कुछ मिल जाएगा, लेकिन हाँ आपके लिए अगर आपका काम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो डेफिनेटली आपको उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा रखनी चाहिए, अपार्ट फ्रॉम जियो एयरटेल ऐसा कुछ नहीं मेरे हिसाब से। बाकी आप अपने हिसाब से भी सोच सकते हैं। बाकी यहाँ पर से मुझसे काफ़ी लोगों ने पूछा था भैया रिचार्ज ये सब नहीं करवाएंगे तो क्या सीन रहेगा। तो देखो मैं आपको बताना चाहूँगा जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये प्रीपेड वाला है, तो जब आप रिचार्ज कराओगे थर्टी डेज वैलिडिटी रहेगा, चलता रहेगा। थर्टी डेज के बाद अगर आपको रिचार्ज नहीं कराना है कुछ कारणवश से, मत करवाओ यार, नहीं कोई कोई कनेक्शन ये सब नहीं काटेगा, ठीक है। लेकिन हाँ मेरी <laughs> मैं तो हमेशा से रिचार्ज करा के रखा हूँ क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट कुछ वैसी है, समझ रहे हो ना आप। बाकी अब मैं आपसे बताना चाहूँगा कि मैं इसमें सिक्स नाइन्टी नाइन वाला पैक यूज़ करता हूँ और जी एस टी ये सब लगा करके एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी फाइव के अप्रॉक्स हो जाता है। तो उसके अंदर भी मैं मतलब डिज्नी प्लस हॉटस्टार देख पाता हूँ। कैसे देख पाता हूँ, तो मेरे पास एंड्रॉयड टीवी है, उस पर मैंने ना क्या किया है, जब जियो का मैंने रिचार्ज कराया था या एयरटेल का फोर हंड्रेड वन या कुछ ऐसा था, तो उसके अंदर मुझे एक साल का फ्री मिल गया था जो हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है, तो मैंने उसे टीवी पे ऐड कर दिया। तो जब आईपीएल चल रहा था तो उस वक्त भी मैं फ्री पे देख पा रहा था। तो यहाँ पर नाइन नाइन्टी नाइन वाला प्लान ये सब लेने की ज़रूरत नहीं है पड़ी मुझे, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको करना होगा। अब जहाँ तक रही बात दोस्तों लाइव टीवी के बारे में, तो एक्चुअल में क्या सीन है कि अगर आप फोर के सेटअप बॉक्स खरीदोगे जो स्मार्ट वाला आता है, उसके साथ अगर आप जाओगे तो आपको इनका एक जियो लाइव वाला जो ऐप होता है वो देखने को मिलेगा, जहां पर आपको बहुत सारे अलग अलग लिस्ट आउट होकर के आ जाएंगे, बहुत सारे अलग अलग आपको चैनल्स देखने को मिलेंगे। तो वो बेसिकली ना इंटरनेट से चलता है, तो आपका इंटरनेट कंज्यूम होता रहेगा।
तो जो आप छतरी लगवाते हो डेडिकेटेड और उसके ज़रिए जो देखते हो वो थोड़ा अलग लेवल पे रहता है और ये आपको इंटरनेट के माध्यम से दिखाता है। और बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं जो मतलब जो टीवी चैनल्स हैं उनमें आपको पैसे देने पड़ते हैं, सारे फ्री नहीं हैं। तो आप ये मत समझना कि अगर आप ये करवा लोगे ना रिचार्ज तो आप अनलिमिटेड यूज़ कर सकते हो। और उसके लिए भी कैपिंग है, 399 में बहुत सारी चीज़ नहीं चलते हैं, तो वो सारी चीज़ हैं जो कि आपको देखने हैं। वैसे मेरे हिसाब से अगर आप जैसे कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार यूज़ करोगे ना तो उसमें भी आपको काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स देखने को मिल जाते हैं, तो वो सारी चीज़ आप तिगड़म लगा सकते हो। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको खरीदना है फोर के सेटअप बॉक्स तो आप ले सकते हैं। और उसमें अगर हायर प्लान अगर आप रिचार्ज कराओगे तो काफ़ी सारे लाइव टीवीज आपको देखने को मिलेंगे, सारे नहीं मिलते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ऐसा मत समझना कि this is the replacement of that setup box, ये रिप्लेसमेंट नहीं है मेरे भाई आज के डेट के हिसाब। बाकी यहाँ पर से दोस्तों स्पीड टेस्ट एंड पिंग्स की बात करते हैं कि क्या मिलता है, तो 2.4 गीगाहर्ट्ज पे आप देख सकते हैं थोड़ा स्पीड कम रहता है और मैं 699 वाला प्लान यूज़ कर रहा हूँ तो 100 एमबीपीएस मुझे मिलता है। और 5 गीगाहर्ट्ज पे आप देख सकते हैं स्पीड ज़्यादा है। तो जो मैं आपको अभी बताया था ना थोड़ी देर पहले कि कुछ डिवाइसेस को 2.4 पे रखो, कुछ डिवाइसेस को 5 पे रखो, और जो आपके लिए ज़्यादा प्रायोरिटी रखता है उसके हिसाब से आप स्विच कर सकते हैं। तो उससे आपको हर एक तरीके से बैलेंस स्पीड देखने को मिलेगा। बाकी अब बात करते हैं कि रजिस्टर कैसे करते हैं। तो रजिस्टर करना बहुत सिंपल है, आप सिंपली वेबसाइट पे जाओ, यहाँ पर जो आपसे पूछा जाएगा फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी और कुछ कुछ डिटेल्स रहेंगे उसको आप सिंपली डाल दो। अगर आपके एरिया में होगा दिखा देगा, आपका अपॉइंटमेंट बुक हो जाएगा, कॉल आ जाएगा उनके तरफ से और फिर लग जाएगा। और लगाने के समय में दोस्तों आपसे टेक्नीशियन कोई भी एक्स्ट्रा Charges नहीं लेगा। वायर की जहाँ तक रही बात, तो वो आपके लोकल जो ऑपरेटर आएंगे ना लगाने के लिए जियो का सर्विस, ये सब सब चीज़, उनसे आप बात कर सकते हैं। अगर आपसे Charges मांगे जा रहे हैं तो आप कस्टमर केयर को ज़रूर कॉल करके बोलना। एंड ओवरऑल दोस्तों इतने दिन यूज़ करने के बाद क्या मैं ये प्रोडक्ट आपको रिकमेंड कर सकता हूँ या फिर नहीं, उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी बेहतर रहा है, मतलब 7 महीनों में अगर केवल 2 बार डाउन रहेगा और वो भी लगभग एक एक घंटा के आसपास, तो I think this is the best thing जिसकी मैं ऊपर रिलाई कर सकता हूँ। और स्पीड तो यार अल्टीमेट है ही, तो आई डोंट थिंक कि अभी मुझे 5G ये सब की ज़रूरत है, ऑलरेडी काफ़ी अच्छा स्पीड मुझे मिल रहा है। तो इस हिसाब से अगर मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बताऊं तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप ये प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपकी रिक्वायरमेंट 399 से फुलफिल हो जाती है आप उसके तरीके से रिचार्ज करा सकते हैं। अदरवाइज मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा बैलेंस पैकेज इज़ 699, जो कि मेरे यूजर्स के हिसाब से है। लेकिन हाँ, अगर आपको OTT सब्सक्रिप्शन ये सब थोड़ा मोड़ा देखना पसंद है तो फिर आप हायर प्लान्स के साथ भी जा सकते हैं। एंड आई थिंक इस वीडियो में मैंने आपको हर एक जानकारी देने की पूरी कोशिश करी है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा आप प्लीज़ लाइक करना, 700 लाइक टारगेट था। और अगर आपको इंस्टॉलेशन देखना है कि कैसे कराया जाता है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, किस तरीके से होता है, हर एक जानकारी दोस्तों आपको ये वीडियो में मिलेगी। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ, जाकर के देख सकते हैं। तो चलो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपने ऑलरेडी लगा रखा है, अगर आपके कुछ और एक्सपीरियंस रहे हैं गुड और बैड, आप कमेंट जरूर करना ताकि बाकी लोगों को भी पता चले। और चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.